digi4t3ch YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कीजिए। इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। आज मैं आपको 306 नंबर का Tech News बताऊंगा, तो चलिए हम अपना न्यूज़ स्टार्ट करते हैं। LG शोकेस करने वाला है 48 इंच का बेंडेबल वाला ओलेड टीवी को CES 2021 पे। आप कुछ डेमो पिक्स देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा क्रेजी डिज़ाइन लग रहा है इसका। FAU-G Game जो है, जो कि पबजी का इंडियन वर्जन है या बोला जाए ऑल्टरनेटिव है, ये लॉन्च होगा 26 जनवरी को और इसे लॉन्च करेंगे अक्षय कुमार। देखते हैं ये किस फीचर्स के साथ आता है, क्या ये सही मायने में पबजी ऑल्टरनेटिव होता है या बस हमें एक ब्लैंक स्पॉट को फिल करना था, इस वजह से हमने ये पबजी लॉन्च कर दिया। ये तो आने वाला कुछ समय ही हमें बताएगा। हुआवे का मेट 40 प्रो जो फ़ोन है ये सामने आ चुका है और इससे बेस्ट रेटेड फ़ोन मिला है। रेटिंग सेल्फी पे, डीएक्सओ मार्क पे काफ़ी अच्छा फ़ोन है ये। अगर आपका हाईएस्ट प्रायोरिटी सिर्फ और सिर्फ कैमरा है तो ये लाइका कैमरा सेंसर की तरफ से आते हैं और बेस्ट कैमरा फ़ोन है ये। सैमसंग का गैलेक्सी S21 सीरीज जो है ये 14 जनवरी को लॉन्च होने वाला है, यानी कि अनवील किया जाएगा। इस पे आप वीआईपी प्री बुकिंग कर सकते हैं। अगर आप बुकिंग करते हैं तब आपको स्मार्ट टैग, गैलेक्सी बड इस टाइप के कुछ ऑफर्स मिल सकते हैं। अगर आप लक्की रहे तो एटलीस्ट स्मार्ट टैग तो मिल ही सकता है। इसमें सैमसंग हमको बताने वाला है कि एक्सिनोस 2100 प्रोसेसर जो ट्रिपल एट एस ओ सी से किस हद तक बेहतर है, अपने कैमरा पे सैमसंग ने क्या-क्या इंप्रूवमेंट किया है, डिस्प्ले और बैटरी, फास्ट चार्जिंग, इस सब चीज़ को हाईलाइट कर किया जाएगा। वन प्लस बैंड आने वाला है, इसका टीज सामने आ चुका है, इसका लीक प्राइस भी सामने आ चुका है। बट मैं लीक प्राइस आपको बताऊंगा तो आपको यकीन नहीं होगा। इसकी लीक प्राइस आई है ढाई हज़ार रुपये, जो कि मेरे हिसाब से वन प्लस जैसे ब्रांड का तो कतई नहीं हो सकता है। वन प्लस इतने सस्ते में तो बिल्कुल भी बैंड लेके नहीं आएगा। एक बार रेडमी रियलमी का होता तो मैं आपको बोल देता दो ढाई हज़ार रुपये में एक बैंड आ रहा है, बट वन प्लस का इतना सस्ता आप एक्सपेक्ट मत कीजिए। लुक वाइज काफ़ी अच्छा है इसका। देखना ये होगा कि प्राइस क्या रहती है और क्या कुछ नया फीचर हमें देखने को मिलता है एम आई बैंड के कंपेयर पे, रियलमी बैंड के कंपेयर पे, या एज it is केवल ब्रांड चेंज रहता है वन प्लस, बाकी सब फीचर्स सेम रहते हैं। मोटोरोला का अब तक का सबसे सस्ता 5G फ़ोन लॉन्च होने वाला है। अब तक का मतलब किसी भी ब्रांड के तरफ से इतना सस्ता 5G फ़ोन लॉन्च नहीं हुआ है, क्योंकि क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का 400 सीरीज का जो 5G प्रोसेसर है वो प्रोसेसर इसी मोटोरोला के एल्बिजा फोन के साथ अनवील किया जाएगा ग्लोबली, पहला बात। दूसरा बात, इसमें 400 सीरीज होने के बावजूद 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले रहेगा।
दूसरी बात, 5G तो रहेगा, एंड्रॉयड 11 रहेगा, स्टॉक एंड्रॉयड रहेगा, 5000 एम एच की बैटरी रहेगी, 20 वॉट की फास्ट चार्जिंग रहेगी और 6.2 इंच का एच डी प्लस वाला डिस्प्ले रहेगा। कैमरा एज यूजुअल तेरह और पाँच का पीछे कॉम्बिनेशन रहेगा, सामने आठ मेगापिक्सल रहेगा। और इसकी लीक प्राइस अगर आप सुनेंगे तो आप शॉक हो जाएंगे, क्योंकि इसकी लीक प्राइस आई है आठ हजार चार सौ निन्यानवे रुपए। Samsung Galaxy M zero two phone launch होने वाला है, अमेजॉन पेज पे ये आ चुका है। सात जनवरी को ये लॉन्च होगा। इसमें पाँच हजार एम एच की बैटरी मिलेगी, पंद्रह वॉट की फास्ट चार्जिंग रहेगा और इसका प्राइस हो सकता है साढ़े सात हजार रुपए। इसमें आपको तीन जीबी रैम, बत्तीस जीबी स्टोरेज और क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का फोर फिफ्टी वाला प्रोसेसर आपको मिल जाएगा। Xiaomi का Mi 11 Pro यानी कि Mi 11 का सक्सेसर, Mi 11 Pro का डिटेल सामने आ चुका है। इसमें क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, एक कैमरा पेरिस्कोपिक रहेगा, एक कैमरा में आपको 128 तक का जूम मिल जाएगा जो कि पेरिस्कोपिक वाला रहेगा। 108 मेगापिक्सल तो होगा ही होगा, 8K record, video recording भी आपको मिल जाएगा और 100 वॉट की फास्ट चार्जिंग मिलेगी। यानी कि अगर आपको वन वर्ड में एक्सप्लेन किया जाए what is the difference between Mi 11 and Mi 11 Pro, ठीक है, दोनों में अंतर क्या है, तो दोनों में मेजर अंतर है उसका कैमरा रियर का और दूसरा उसका चार्जिंग। इसके अलावा एज it is size से लेके डिस्प्ले क्वालिटी से लेके कलर से लेके बाकी फैसिलिटीज जो है वो एज it is same रहेगी। केवल एक टॉप नॉच स्पेशल एडिशन मिल सकता है आपको बारह जीबी रैम के साथ, अदरवाइज बारह जीबी रैम तक ये फोन नहीं जाएगा। Realme का V15 या बोला जाए Realme कोई, ये पंद्रह हजार रुपए पे लॉन्च होने वाला है डायमेंसिटी 800 वाले प्रोसेसर के साथ। Realme का जो हार्डवेयर कॉम्बिनेशन है वो आपको तो अगर आप नहीं टेक वाले हैं तो भी आपको ये मालूम होगा कि किस तरीके का टेक पैटर्न ये चलाता है। जी हाँ, Realme अपने हर फोन में चौसठ मेगापिक्सल रियर पे देगा, उसके बाद आठ मेगापिक्सल देगा, फिर दो और दो देगा। ये जो कैमरा कॉम्बिनेशन है यानी कि कैमरा का सेटअप पोजीशन है, ये पिछले दो साल से Realme चलाती आ रहा है। फ्रंट पे आपको 16 मेगापिक्सल फिक्स है, हर मॉडल पे 16 मेगापिक्सल ही चिपकाएगा, हर मॉडल पे 30 वॉट की चार्जिंग रहेगी उसका, एक ही पैटर्न का डिजाइन रहेगा, केवल डेयर टू लीप लिख देगा या बड़ा बड़ा Realme लिख देगा या कलर चेंज कर देगा, बस। स्क्रीन भी वही रहेगा और कुछ खास नया क्रिएटिविटी Realme करता नहीं है। तो सेम यही है जो Realme 7 आया है, 7 Pro, 6, 6 Pro, उसी में प्रोसेसर चेंज करके camera, hardware, battery combination as it is वही रहेगा और Realme V15 बोल के आपको लाके दे देगा कंपनी बेवकूफ बनाने के लिए। हालांकि पंद्रह हजार रुपए पे है, मोटो जी स्टाइलस 2021 ये जो फोन है, अगर हम देखें केवल स्टाइलस पॉइंट ऑफ व्यू से तो एक नंबर का चीप क्वालिटी का थर्ड क्लास का फोन आपको फील होगा। आपको ऐसा लगेगा जैसे आपको ये आप आठ हजार रुपए या दस हजार वाले फोन पे स्टाइलस यूज कर रहे हैं, उस टाइप के। इसकी स्टाइलस की जो क्वालिटी निकल के आई है या जो डिजाइन निकल के आया है वो बहुत ही so called cheap third class quality का लगता है। बाकी अगर हम बात करें स्टाइलस को हटा के फोन की, तो 6.8 इंच का फोन है, क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलेगा, एंड्रॉइड 11 है, 48 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर है। इसके अलावा इसमें 5G मिलेगा आपको, स्नैपड्रैगन 750G वाला प्रोसेसर मिल सकता है, पहला लीक है। और दूसरा लीक के अकॉर्डिंग इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U मिल सकता है। अब देखते हैं, और इसकी लीक प्राइस निकल के आई है 27,000 रुपीस। सैमसंग का दो और फोन का लीक आ चुका है एम सीरीज के अंतर्गत, वो है M12 और M62। M12 भी एक बजट सेगमेंट का फोन है जो नियर अबाउट 12,000 पे आएगा चार चौसठ के साथ, और इसमें सात हजार एम एच की बैटरी रहेगी। इसके साथ साथ इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का ही 479 वाला प्रोसेसर मिल सकता है या फिर सैमसंग का फेवरेट एक्सिनोस 9611 प्रोसेसर मिलेगा। अब बात करते हैं हाईलाइटिंग पॉइंट जो कि है M62। सिंपली ये M62 जो है ये M51 जो अभी करंट मार्केट पे चल रहा है गैलेक्सी का, उसका सक्सेसर है। इसमें आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G वाला प्रोसेसर मिलेगा 4G वेरिएंट पे, 5G पे आपको 750G मिलेगा। दोनों मॉडल का लीक आया है कि 4G में भी आएगा, 5G में भी आएगा। दोनों पे 7000 बैटरी है, चौसठ मेगापिक्सल है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग है, फेस पासवर्ड, एंड्रॉइड 11, ये सब की फैसिलिटीज आपको मिल जाएगी। प्राइसिंग की बात करें तो 4G वाले की प्राइस आई है 23,000 रुपीज, वहीं 5G वाले की प्राइस आई है 27,000 रुपीज। हुआवे ने भी एक नया पेटेंट कर लिया है, यानी कि पेटेंट की बात नहीं, सीधा सर्टिफाई कर लिया है अपने चार्जर को, वो है 135 वॉट का चार्जर। जी हाँ, 135 वॉट का चार्जर। अभी तक हम सुन रहे थे 120 वॉट का चार्जर जो कि आईक्यू 7 पे आ रहा है, 100 120 वॉट का हम सुन रहे थे Xiaomi के Mi 11 सीरीज पे आ रहा है, Realme के पास खुद के पास 120 वॉट 100 वॉट की चार्जर, वन प्लस ओप्पो के पास हम देख रहे थे, लेकिन Huawei एक कदम आगे निकल के 135 वॉट की चार्जिंग लेके सामने आ चुका है। Vivo iQOO 7 पे आपको प्रेशर सेंसिटिव वाला भी स्क्रीन सेटअप मिलेगा, यानी कि आप ये मान के चलिए कंप्लीट इस बार iQOO 7 जो है वो एक प्रकार का गेमिंग फोन हो सकता है, because triple eight S O C मिल रहा है, एक सौ एक सौ बीस वाट की फास्ट चार्जिंग मिल रही है, L P D D R five RAM मिल रहा है, U F S three point one based storage मिल रहा है इस पे, और इसमें लिक्विड कूलिंग का भी फैसिलिटी मिल रहा है। बहुत सारे ऐसे फीचर्स हैं जो nearly flagship plus gaming phone को कंबाइन करके बनाया जाएंगे।
नूबिया का भी फ्लैगशिप फोन सामने आ चुका है जो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट एसओसी पे वर्क करेगा। मिनिमम स्टार्टिंग वेरिएंट है आठ जीबी रैम के साथ। अच्छी बात है क्योंकि फ्लैगशिप लिए अगर आठ जीबी रैम नहीं मिला तो कोई मतलब नहीं है फ्लैगशिप का। बाकी देखते हैं इसमें कैमरा क्या मिलता है। एंड्रॉइड इलेवन आपको मिलेगा, ये डिसाइडेड है। ली टीवी, अगर आप इस कंपनी का फोन अगर भूल चुके होंगे तो ये आता था कुछ नियरली 2016 के आसपास ये लॉन्च हुआ था, ल इको, ली ली टीवी, ली इको मोबाइल के नाम से। तो ये जो ब्रांड है इसने कमबैक किया है टी डब्ल्यू एस पे। जी हाँ, फोन नहीं बनाया, अच्छी बात है, फोन बनाता तो वैसे भी कोई नहीं लेता। तो टी डब्ल्यू एस पे इसने कमबैक किया है और प्राइस अच्छा रखा है, केवल बाईस सौ रुपए का इसका प्राइस बनता है अगर हम इंडियन रुपीस पे कन्वर्ट करते हैं तो। तो बहुत से ऐसे यूजर्स को ये अट्रैक्ट करेगा जिनका बजट कम है, बट उनको भी टी डब्ल्यू एस लेना है ए एन सी यानी कि एंटी नॉइस कैंसिलेशन फैसिलिटी के साथ। तो चीपर चॉइस पे ये बेस्ट ऑप्शन है उनके लिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ गया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। इसी तरीके के इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कीजिए। आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरे सभी सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे मैं अवेलेबल हूं। अगर आपका कुछ सवाल है तो मुझसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मेरे कुछ अच्छे और इंपॉर्टेंट वीडियो आप आई बटन पे भी देख सकते हैं। तब तक के लिए thank you, have a nice day.